अब बेटा Question 4 देखते हैं। ठीक है जी, सबसे पहले बेटा, सबसे पहले जितनी भी इनइक्वालिटीज हैं उनको इक्वालिटीज में कन्वर्ट करो। पहला स्टेप बेटा सभी क्वेश्चंस में सेम है, convert all inequalities, convert all inequalities into equalities. ठीक है, ये तो सभी क्वेश्चंस में सेम है। ठीक है जी, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे बेटा, हमारे पास क्या आ जाएगा, x plus y equal to four आ गया। ठीक है जी, इनइक्वालिटी को हमने इक्वेशन में कन्वर्ट कर दिया, x minus y equal to zero आ गया। ठीक, अब क्या करना है सर, फटाफट इनके कोऑर्डिनेट निकाल डालो। ठीक है बेटा, कोऑर्डिनेट निकाल लेते हैं। हमारे पास कोऑर्डिनेट क्या आ जाएंगे, ठीक है जी, एक बार बेटा y zero पुट कर लो, आपके पास x फोर आ जाएगा। एक बार x zero पुट कर लो, आपके पास y फोर आ जाएगा। ठीक है जी, ये कोऑर्डिनेट हमारे पास यहाँ पे आ गए। अब बेटा इसके भी क्या करो, फटाफट इसके भी हम कोऑर्डिनेट निकाल लेते हैं। ठीक है जी, इसके भी कोऑर्डिनेट निकाल लो। ठीक है, x और y, मुझे बताओ बेटा इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इस इक्वेशन को ऐसे लिख सकता हूँ कि टू एक्स इक्वल टू वाई लिख सकते हैं। हाँ जी सर, बिल्कुल लिख सकते हैं। ठीक, अब मैं यहाँ पे बेटा अगर मैं y जीरो पुट करूं तो x भी मेरे पास जीरो आ गया। अच्छा जी, यहाँ पे तो बेटा मेरे पास जीरो जीरो रख के तो एक ही कोऑर्डिनेट आया और मुझे मिनिमम दो कोऑर्डिनेट चाहिए होते हैं लाइन ड्रॉ करने के लिए। ठीक है जी, अब हम क्या करें बेटा, अब जीरो जीरो के अलावा कोई और वैल्यू पुट करनी पड़ेगी। अब मान लो यहाँ पे x के प्लेस पे आपने वन पुट कर दिया तो y टू आ जाएगा। ठीक है, x के प्लेस पे आपने टू पुट कर दिया तो y फोर आ जाएगा। ठीक, ये हमारे पास कोऑर्डिनेट आ गए। अब हमें क्या करना है बेटा, इन कोऑर्डिनेट को जल्दी से ग्राफ पे बेटा प्लॉट कर दो। फोर जीरो जीरो फोर, सबसे पहले हम इसकी बात कर लेते हैं। यहाँ पे क्या आएगा बेटा, फोर जीरो आ जाएगा। ठीक है जी, जीरो फोर यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है जी, अब हमें करना है बेटा यहाँ पे इन कोऑर्डिनेट को ज्वाइन करना है। अब लाइन देख लो कौन सी लाइन आएगी, बोल्ड आएगी, डॉटेड आएगी, जल्दी देखो सर। यहाँ पे स्लैक इनइक्वालिटी है, स्लैक इनइक्वालिटी के केस में लाइन हमेशा बोल्ड आती है। ठीक, ठीक है जी, अब क्या करो बेटा, यहाँ पे एक बोल्ड लाइन इस तरीके से एक बोल्ड लाइन यहाँ पे बेटा यहाँ पे ड्रॉ कर दो। ठीक है जी, एक लाइन आ गई हमारे पास यहाँ पे, ये बोल्ड लाइन हमारे पास आ गई। ठीक, ठीक है, अब इसकी बात कर लेते हैं। जीरो जीरो इस वाली बेटा लाइन का यहाँ पे हम नामकरण कर देते हैं x plus y equal to four. ठीक, अब इसकी बात कर लो, कौन कौन से कोऑर्डिनेट आ गया यहाँ पास, जीरो जीरो आ गया, ठीक है, वन और टू आ गया, वन एंड टू आ गया, ठीक है जी, टू और फोर बेटा टू यहाँ पे है और फोर यहाँ पे है। ठीक है, ये कोऑर्डिनेट हमारे पास यहाँ पे आ गए। अब हमें क्या करना है, इन कोऑर्डिनेट को बेटा ज्वाइन कर दो। उससे पहले देखना है हमें लाइन डॉटेड आएगी कि बोल्ड आएगी। सर यहाँ पे तो स्ट्रिक्ट इनइक्वालिटी है, स्ट्रिक्ट इनइक्वालिटी के केस में लाइन डॉटेड आती है बेटा, वेरी वेरी गुड। ठीक है, तो यहाँ पे हमें क्या करना है, इस तरीके से बेटा यहाँ पे एक डॉटेड लाइन, हम क्या कर रहे हैं, एक डॉटेड लाइन बना रहे हैं। ठीक है ना, हमने क्या एक डॉटेड लाइन बना दी, ठीक ठीक है जी, बढ़िया सी एक ये डॉटेड लाइन हमने बना डाली, ठीक है। अब, अब आगे हमें क्या करना है, अब आगे हमें क्या करना है बेटा, जल्दी बताओ। डॉटेड लाइन बनाने के बाद हमें क्या करना है? सर वही रटे हुए स्टेप, बस बेटा यहाँ पे ये लिख देना है आपको एक बार कि two x minus y equal to zero, ठीक। अब रटे हुए स्टेप बेटा, वही रटे हुए स्टेप लगा डालो। पुट क्या करना है, put, put zero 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 put कर दो in x plus y greater than equal to four, ठीक है। जीरो जीरो पुट करो, एक्स वाई के प्लेस पे आपके पास क्या आ जाएगा, zero greater than equal to four. बेटा जीरो ग्रेटर कैसे हो सकता है, ये स्टेटमेंट तो सर हमारे पास फॉल्स आ गई, ठीक है जी। अच्छा अब यहाँ पे देख लेते हैं बेटा, यहाँ पे देख लेते हैं। अब मैं लिख रहा हूँ, यहाँ पे लिख रहा हूँ बेटा मैं पुट, बेटा मुझे रोक लो, मैं यहाँ पे गलती कर रहा हूँ, मिस्टेक कर रहा हूँ बेटा, मेरे हाथ को रोक लो। मैं क्या गलती कर रहा हूँ जल्दी बताओ। मैं कह रहा हूँ भाई put zero zero, put zero zero in two x minus y, ठीक है। यहाँ पे क्या बेटा लेस देन जीरो। जल्दी बताओ मैं यहाँ पे क्या मिस्टेक कर रहा हूँ। मैंने आपको क्या समझाया था, जो लाइन है, जब भी लाइन हमारी ओरिजिन से पास हो रही है उस केस में हम जीरो जीरो पुट नहीं करते। एक बार फिर आपका रिवाइज करवाया तो लॉजिक क्या था जल्दी समझो। अब मान लो मैं जीरो जीरो पुट कर देता हूं तो मेरे पास क्या आएगा, एक्स वाई के प्लेस पे जीरो जीरो पुट करूंगा तो जीरो लेस देन जीरो आया, हाँ जी। तो ये मेरे पास स्टेटमेंट क्या हुई, स्टेटमेंट फॉल्स हो गई, जीरो इक्वल टू जीरो होता है, ठीक है। तो स्टेटमेंट क्या, स्टेटमेंट तो सर यहाँ पे हमारे पास फॉल्स आ गई। बेटा अब आप ही मुझे बताओ, स्टेटमेंट फॉल्स आ गई जीरो जीरो पुट करने के बाद, तो हमारा सॉल्यूशन क्या होता है? इस केस में सॉल्यूशन होता है opposite to origin, opposite to origin हमारा सॉल्यूशन होता है, ये हमने समझा होगा, ठीक। अब ये लाइन है, अब आप मुझे जल्दी बताओ बेटा, ये लाइन है जो कि एक ओरिजिन से पास हो रही है। अब आप मुझे बताओ अपोजिट टू ओरिजिन आप किसको बोलोगे? ये लोअर हाफ प्लेन को बोलोगे कि अपर हाफ प्लेन को बोलोगे? जल्दी बताओ बेटा, जल्दी बताओ किसको बोलोगे? लाइन तो बेटा ओरिजिन से पास हो रही है, ना तो आप इसको बोल पाओगे ना ही आप इसको बोल पाओगे अपोजिट टू ओरिजिन, ठीक है ना, क्योंकि लाइन जो है बेटा वो क्या है, ओरिजिन से पास हो रही है। समझ में आ रहा है? जब लाइन ही ओरिजिन से पास हो रही है तो हम कैसे बता सकते हैं? यहां पे हम बेटा डिसाइड नहीं कर सकते कि हमारा opposite to origin lower half plane होगा कि अपर हाफ प्लेन होगा, तो जीरो जीरो पुट करके हमें सॉल्यूशन नहीं पता चलेगा। अच्छा, तो इस केस में मैंने आपको क्या बताया था, इस केस में मैंने आपको क्या बताया था, देखो बेटा आपने मुझे याद नहीं दिलाया और मैंने मिस्टेक करी, कितना टाइम खराब हो गया, ठीक। तो यहाँ पे मैंने आपको क्या समझाया था, कि भाई हमें अब क्या करना है, हमें ये करना है कि एक बार आप अपर हाफ प्लेन का कोई भी पॉइंट लेके इसमें पुट करके देख लो कि भैया ट्रू आ रहा है कि फॉल्स आ रहा है, ठीक है। या फिर आप लोअर हाफ प्लेन का कोई भी एक पॉइंट लेके बेटा इस इनइक्वालिटी में पुट करके देख लो ट्रू आ रहा है कि फॉल्स आ रहा है, ठीक है। जहां पे बेटा ट्रू आ रहा होगा वही हमारा सॉल्यूशन होगा, ठीक। एक बार चेक कर लेते हैं। तो हमें करना क्या है, अगर इस टाइप का अगर हमें इक्वेशन आ जाए जिसमें भैया वो लाइन जो है हमारी ओरिजिन से पास हो रही है तो कैसे लिखेंगे हम। सबसे पहले हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि भैया हमें क्या गिवन है, हमें दे रखा है कि भाई टू एक्स माइनस वाई जो है वो लेस देन जीरो है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, चेक कर लेते हैं, अपर हाफ प्लेन चेक कर लेते हैं, जो आपका मन करे बेटा वो चेक कर सकते हो, ठीक है। हम अपर हाफ प्लेन लेते हैं, check upper half plane, check upper half plane, ठीक है बेटा, चेक अपर हाफ प्लेन। अब जो मन करे बेटा अपर हाफ प्लेन का कोई भी पॉइंट उठा लो। सर हमारा मन कर रहा है हम ये वाला पॉइंट उठा लें, यहाँ पे क्या बेटा माइनस टू और टू, ठीक है ना, ये पॉइंट आ गया। तो हम क्या करेंगे, put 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 minus two two in two x minus y less than zero, तो आपके पास क्या आ जाएगा, two multiply minus two, y के प्लेस पे क्या आ जाएगा बेटा, यहाँ पे टू आ जाएगा। हमारे पास सोल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, टू टू जब फोर माइनस माइनस का सिक्स लेस देन जीरो। तो बेटा ये statement minus six less than zero, statement क्या है सर, स्टेटमेंट तो बिल्कुल हमारी यहाँ पे ट्रू आ रही है बेटा, ठीक है, ट्रू आ रही है। इसका मतलब क्या हुआ, स्टेटमेंट ट्रू, इसका मतलब ये हुआ अपर हाफ प्लेन का आप कोई भी पॉइंट, कोई भी पॉइंट जो आपका मन करे, ठीक है, आप इस इनइक्वालिटी में पुट करो, सभी पॉइंट बेटा सेटिस्फाई करेंगे हमारी इस इनइक्वालिटी को, ठीक है। मैंने आपको क्या समझाया था, अगर सिंगल पॉइंट भी, सिंगल पॉइंट भी सेटिस्फाई कर जाता है, it means upper half plane का कोई भी पॉइंट आप लो वो सब सेटिस्फाई करेंगे हमारी इस इनइक्वालिटी को, ठीक है। तो हमारा सॉल्यूशन क्या हुआ, सॉल्यूशन हमारा क्या हुआ इस केस में, अपर हाफ प्लेन हमारा सॉल्यूशन होगा, ठीक। अगर आप लोअर हाफ प्लेन का कोई भी पॉइंट रखोगे तो बेटा इस इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई नहीं करेगा। एक बार चेक भी कर लो, ठीक है जी, चेक कर लेते हैं, जो दिल करे बेटा वो पॉइंट ले लो। चलो ये पॉइंट ले लेते हैं सर, ठीक है जी, थ्री और टू आ रहा है, थ्री एंड टू आ रहा है, ठीक है। एक बार रफली इसको ऐसे पुट करके देखो क्या आ रहा है आपके पास, टू थ्री क्या यहाँ पे एक्स है और माइनस वाई के प्लेस पे टू आ जाएगा और लेस देन जीरो, तीन दूनी छः और यहाँ पे क्या आ गया minus two, four less than zero. तो बेटा क्या है ये स्टेटमेंट, क्या है ये स्टेटमेंट, तो बेटा फॉल्स आ गई, फोर लेस देन जीरो नहीं होता, स्टेटमेंट क्या है फॉल्स आ गई। इससे हमें ये पता चला कि हमारा लोअर हाफ प्लेन सॉल्यूशन नहीं होगा। क्लियर, ठीक है जी। तो बेटा बहुत धीरे धीरे हम सारी चीजों को अच्छे से समझेंगे।
अच्छा जी, अपर हाफ प्लेन की भी बात कर ली, लोअर हाफ प्लेन की भी बात कर ली। अब बताओ बेटा लाइन क्या है हमारी, लाइन इस केस में डॉटेड है। अब डॉटेड लाइन पे जो भी पॉइंट लाई कर रहा है, अगर आप बेटा इस इनइक्वालिटी में पुट करोगे तो भी सेटिस्फाई नहीं होगी हमारी इनइक्वालिटी, ठीक है। जैसे कि हमने यहाँ पे एक पॉइंट ले लिया, ये वन और टू, क्या है वन और टू, वन और टू बेटा अगर आप यहाँ पे पुट करोगे तो एक्स क्या है, एक्स क्या आ गया आपके पास, यहाँ पे एक्स आ गया वन और वाई आ गया टू, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम रखें तो one minus two less than zero, तो हमारे पास क्या आ जाएगा बेटा यहाँ पे जीरो लेस देन जीरो आ जाएगा। तो जीरो इक्वल टू जीरो होता है, जीरो लेस देन जीरो नहीं आता तो क्या है, फॉल्स आ गया। तो हमारा सॉल्यूशन सिर्फ और सिर्फ अपर हाफ प्लेन होगा, ना ये लाइन होगी ना लोअर हाफ प्लेन होगा। क्लियर? हाँ जी सर, एकदम बढ़िया से क्लियर, ठीक ठीक है जी। तो हम यहाँ पे इस तरीके से बेटा एक एरो बना देंगे, ठीक है ना। हम ऐसे यहाँ पे एक एरो बना देंगे कि हमारा सॉल्यूशन क्या है, अपर हाफ प्लेन हमारा सॉल्यूशन है, ठीक है, इस वाली लाइन का, ठीक है जी। अब बात कर लेते हैं बेटा इस वाली लाइन की। ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है भाई फॉल्स, हमने जीरो जीरो पुट किया, ठीक है जी, क्योंकि ये वाली लाइन हमारी ओरिजिन से पास नहीं हो रही थी, हम जीरो जीरो पुट कर सकते हैं, ठीक। हमने जीरो जीरो पुट किया, हमारे पास फॉल्स आया, तो हमारा सॉल्यूशन क्या होगा, अपोजिट टू ओरिजिन हमारा सॉल्यूशन होगा, ठीक है ना। तो ठीक है जी, अब इस लाइन का बेटा टुवर्ड्स ओरिजिन इस साइड है, अपोजिट टू ओरिजिन बेटा ये हुआ, अपर हाफ प्लेन क्या हुआ हमारा सॉल्यूशन होगा, ठीक है जी। तो इसको मैं कुछ इस प्रकार से यहाँ पे बना देता हूँ, ठीक है, इस प्रकार से हम बना देते हैं। तो हमारे पास अब हमें करना है, हमने इंडिविजुअली दोनों लाइन का सॉल्यूशन निकाल लिया, अब हमें करना है इनका कॉमन एरिया, ठीक है, निकालना है। कॉमन एरिया, कॉमन सॉल्यूशन क्या होगा, ऐसा सॉल्यूशन जो दोनों इनइक्वालिटी को एक साथ सेटिस्फाई करता हो, ठीक। अगर आप बेटा बड़े ध्यान से देखो, ये एरो हमारी बहुत हेल्प करते हैं। अगर आप इन दोनों एरो को देखो तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये कह रहा है कि भाई ये वाला एरिया होना चाहिए और ये एरो कह रहा है कि ये वाला एरिया होना चाहिए। तो बेटा साफ दिख रहा है कि क्या है, ये कॉमन शेडेड एरिया हमारा ये होगा, ठीक है। और ये दोनों एरो बेटा बिल्कुल विपरीत दिशा में जा रहे हैं, अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं, तो इनके बीच में तो बेटा कुछ भी कॉमन नहीं है। और ये क्या होगा बेटा, यही हमारा क्या होगा, कॉमन शेडेड एरिया हमारा यही होगा, ठीक ठीक है जी। तो हम क्या कर सकते हैं बेटा, इस तरीके से यहाँ पे शेड कर दो बेटा, इस एरिया को बढ़िया सी कलाकारी दिखा डालो यहाँ पे, ठीक ठीक है जी। तो यहाँ पे क्या हुआ, हमने इनको बता दिया कि ये क्या होगा हमारा, ये होगा हमारा यहाँ पे सॉल्यूशन, ठीक ठीक है जी। तो यहाँ पे मुझे क्या लिखना है, यहाँ पे मुझे क्या लिखना है, यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ solution of given inequality, solution, solution of given given inequalities, given inequalities क्या होगा बेटा, will be the, will, will be the shaded area, will be the shaded area. अब मुझे एक बात बताओ, क्या बात यहीं खत्म हो गई? क्या बात यहीं खत्म हो गई? सिर्फ और सिर्फ क्या शेडेड एरिया ही सॉल्यूशन है? बेटा बड़े ध्यान से मेरी बात को समझो। क्वेश्चन नंबर 1 2 3 में मैंने आपको क्या समझाया अभी तक कि जो हमारी ये बोल्ड लाइन होती है ये भी सॉल्यूशन होती है, डॉटेड लाइन सॉल्यूशन नहीं होती। अभी हमने चेक भी किया, बोल्ड लाइन सॉल्यूशन होती है। तो ये शेडेड एरिया भी हमारा सॉल्यूशन होगा और जो यहाँ से यहाँ तक ये बोल्ड लाइन है ये भी हमारा सॉल्यूशन होगा, ठीक है, ध्यान रखना है। तो बेटा ये भी आपको लिखना है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कौन सी बोल्ड लाइन मैं बात कर रहा हूँ बेटा, यहाँ से जो ये बोल्ड लाइन आ रही है, ये बोल्ड लाइन यहाँ से लेकर, ठीक है, यहाँ से लेकर बेटा यहाँ तक, ठीक, और इस वाली लाइन को मैं बेटा इस डॉटेड लाइन से टच नहीं कर रहा, इस लाइन को मैं डॉटेड लाइन से टच नहीं कर रहा, क्योंकि डॉटेड लाइन के ऊपर आने वाला पॉइंट, आने वाला पॉइंट हमारी इस वाली इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई नहीं कर रहा। अभी हमने चेक भी किया था, चेक क्या किया था हमने, चेक भी किया था। अगर आप चाहो तो ठीक है, इस डॉटेड लाइन का कोई भी पॉइंट, कोई भी पॉइंट आप रख के चेक कर सकते हो, अभी हमने चेक भी किया था, ठीक है। तो मैं क्या कर रहा हूँ बेटा, इस वाली लाइन को इससे टच नहीं कर रहा, मैंने सिर्फ बेटा यहाँ पे बिल्कुल क्लोज ला के यहाँ पे छोड़ दिया, ठीक, और मैंने इस लाइन को नाम दे दिया A and B, A and B, मान लो बस ये यहाँ तक मैंने इसको दिखाया, बस ये यहाँ तक, ठीक है ना, इसे टच नहीं किया। तो मैं यहाँ बताना चाहता हूँ कि सॉल्यूशन जो है ये शेडेड एरिया भी है और लाइन ए बी भी हमारा सॉल्यूशन है। ए बी लाइन पे जो भी पॉइंट लाई कर रहा है वो आप चाहे इस वाली इनइक्वालिटी में पुट करो या फिर इस वाली इनइक्वालिटी में पुट करो, दोनों को सेटिस्फाई करेंगे, ठीक है। सर एक बार चेक करवा दो, ठीक है। जैसे ये पॉइंट आ गया मेरा, क्या पॉइंट आ रहा है यहाँ पे, 0 और 4 आ रहा है, ठीक, 0 और 4 आ रहा है, ठीक। ये 0 और 4 आप एक काम करो बेटा, इसमें पुट करके देखो, ठीक है ना, एक्स के प्लेस पे 0 आ जाएगा और वाई के प्लेस पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे 4 आ जाएगा। तो यहाँ पे मेरे पास क्या आ गया, 4, ठीक है। तो 4 इक्वल टू 4 होता है, ठीक है, 4 इक्वल टू 4 होता है। तो हम बोल सकते हैं कि भाई क्या हुआ यहाँ पे, हमारी जो ये इनइक्वालिटी है ये तो सेटिस्फाई हो रही है, ठीक। अच्छा अब यही पॉइंट आप एक काम करो बेटा, इस वाली इनइक्वालिटी में पुट करके देखो, ठीक है सर, बिल्कुल हम पुट करके देखते हैं एक बार। तो आपके पास क्या आएगा यहाँ पे 2, यहाँ पे, अ, हमारा एक्स 0 है, ठीक है जी, वाई क्या है यहाँ पे हमारा 4 है, तो माइनस फोर यहाँ पे लेस देन 0, तो मेरे पास क्या आ गया माइनस फोर लेस देन 0 बेटा, ठीक है जी, माइनस फोर लेस देन 0 ही होता है। तो यहाँ पे भी क्या है बेटा, यहाँ पे भी क्या है, ये तो ट्रू आ गया, ये भी ट्रू आ गया, यहाँ पे ये भी सेटिस्फाई हो रहा है। तो मतलब इस लाइन पे जो भी पॉइंट आ रहे हैं वो इन दोनों इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई करेंगे। तो हमारा जो सॉल्यूशन हुआ शेडेड एरिया हुआ और ये लाइन हुई, क्लियर। लेकिन जो ये वाला पॉइंट है जो इस वाली लाइन पे लाई कर रहा है, ठीक है, जहां पे ये लाइन दोनों इंटरसेक्ट कर रही हैं, ठीक है, वो वाला पॉइंट जो होगा वो हमारी इस वाली इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई नहीं करेगा, इसलिए मैंने इस लाइन को इसके साथ टच नहीं किया। क्लियर, ठीक है जी बेटा, कंसेप्ट एकदम हमें अपने पक्के रखने हैं, ठीक। तो यहां पे मैं क्या, क्या लिख रहा हूं, including, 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 including line A B, यहां पे मैं लिख भी देता हूं, ठीक है, ए बी लाइन, ठीक है, यहां पे लिखता हूं A B line is not, ठीक है ना, touching to the dotted line, ये लिख देता हूं बेटा समझने के लिए, टू द डॉटेड लाइन, जिससे कि रिवीजन टाइम पे आपको क्लियर रहेगा, ठीक है, ठीक है जी। तो बेटा इसको नोट करो, फिर चलते हैं बेटा अपने नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखते हैं बेटा अपना फिफ्थ क्वेश्चन, ठीक है जी। अब ये बेटा फिफ्थ क्वेश्चन में सेम स्टेप बेटा, same step, convert, convert all inequalities, convert all inequalities into equalities, into equalities, ठीक है जी। अब बेटा हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, हमारे पास क्या आ जाएगा, हमारे पास आ जाएगा two x minus y equal to one, और यहाँ आ जाएगा x minus two y is equal to minus one. अब क्या करना है सर, फटाफट इनके कोऑर्डिनेट निकाल लो, ठीक है बेटा, इनके क्या करने हैं अब कोऑर्डिनेट निकालने हैं, जल्दी से हम इनके कोऑर्डिनेट निकाल लेते हैं। तो हमारे पास क्या आएगा बेटा, y के प्लेस पे अगर मैं जीरो रखूं तो मेरे पास x क्या आ गया, जीरो पॉइंट फाइव आ गया, ठीक। X के प्लेस पे अगर मैं जीरो रखूं तो y मेरे पास माइनस वन आ गया, ठीक। अब इसके कोऑर्डिनेट निकाल लो, ठीक है जी, इसके भी कोऑर्डिनेट निकाल लेते हैं जल्दी जल्दी बेटा, जल्दी जल्दी इसके भी कोऑर्डिनेट निकाल डालो, ठीक है। हमारे पास अब क्या आएगा बेटा, हमारे पास क्या आएगा, अगर मैं यहाँ पे बात करूं y के प्लेस पे अगर मैं जीरो रख दूं तो x मेरे पास माइनस वन आ गया, x के प्लेस पे अगर मैं जीरो रख दूं तो y मेरे पास पॉजिटिव का पॉइंट फाइव आ गया, ठीक है जी। अब मेरे पास क्या बेटा, ये कोऑर्डिनेट्स आ गए। अब इसकी पहले हम बात करते हैं, फटाफट क्या करो, कोऑर्डिनेट को जल्दी से यहाँ पे ग्राफ पे प्लॉट करो, तो जीरो पॉइंट फाइव कहाँ पे बेटा, जीरो पॉइंट फाइव ये आ गया हमारे पास, ठीक है ना, जीरो पॉइंट एक तो ये आ गया, और जीरो और माइनस वन की बात हो रही है, क्या है बेटा, जीरो और माइनस वन, एक ये मेरे पास कोऑर्डिनेट आ गया। अब इन कोऑर्डिनेट को ज्वाइन करना है, उससे पहले हमें क्या देखना है, जो लाइन है हमारी डॉटेड आएगी कि बोल्ड आएगी, चेक करो बेटा। यहाँ पे स्ट्रिक्ट इनइक्वालिटी है, स्ट्रिक्ट इनइक्वालिटी है कि इसमें लाइन हमेशा हमारी डॉटेड होती है, ठीक है जी। एक लाइन हम बना देते हैं यहाँ से, एक डॉटेड लाइन बेटा यहाँ से करना है, एक डॉटेड लाइन ड्रॉ कर दो, ठीक है जी, एक डॉटेड लाइन बेटा, एक डॉटेड लाइन हमने यहाँ से इस तरीके से एक डॉटेड लाइन बना दी। ठीक है जी, ये हमारी एक डॉटेड लाइन आ गई। ठीक है, अब हमें क्या करना है, अब हमें क्या करना है, अब बेटा यहाँ पे थोड़ा सा बड़ी ऐसी लगनी चाहिए लाइन। ठीक, ठीक है, अब इस लाइन को बेटा यहाँ पे लिख दो, कौन सी लाइन है हमारी, two x minus y equal to one, ये लाइन है हमारी। ठीक, ठीक है, वैसे बेटा अब एक काम करो, ये कोऑर्डिनेट प्लॉट करो, माइनस वन और जीरो का है बेटा, minus one, x minus one ये रहा। ठीक है जी, और यहाँ पे बात करें जीरो और पॉइंट फाइव ये रहा गया। ठीक है बेटा, जीरो पॉइंट फाइव ये कोऑर्डिनेट आ गया। अब इन कोऑर्डिनेट को भी ज्वाइन करना है, लाइन चेक कर लो बेटा कौन सी आएगी, स्ट्रिक्ट इनइक्वालिटी है, डॉटेड लाइन आएगी। ठीक है, डॉटेड लाइन आएगी। अब हमें क्या करना है, फटाफट यहाँ पे डॉटेड लाइन बेटा एक यहाँ पे बना दो। तो बेटा इस तरीके से क्या हो, एक डॉटेड लाइन हमारे पास यहाँ पे ये आ गई। ठीक है, हाँ जी जी, यहाँ पे हमारे पास क्या होगा, एक डॉटेड लाइन आ गई। ठीक, ठीक है, अब यहाँ पे हम इसका नाम दे देते हैं, ये क्या है, x minus x minus two y is equal to minus one. ठीक है, अब हमें क्या चेक करना है सर, वही रिपीटेड स्टेप, पुट करो, पुट करो zero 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 in two x minus y greater than one. ठीक है, जीरो जीरो अगर मैं पुट करूं एक्स वाई के प्लेस पे तो क्या गया बेटा, जीरो ग्रेटर देन वन। बेटा ये तो स्टेटमेंट क्या हुई, फॉल्स हो गई। जीरो ग्रेटर कैसे हो सकता है वन से, स्टेटमेंट क्या हुई, ये हमारे पास फॉल्स स्टेटमेंट आ गई। अब वैसे ही बेटा एक काम करो, पुट करो यहाँ पे zero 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 in x minus two y less than minus one. ठीक है जी, यहाँ पे अगर मैं जीरो जीरो पुट करूं एक्स वाई के प्लेस पे तो क्या आ जाएगा, zero less than minus one. बेटा ये स्टेटमेंट क्या हुई, फॉल्स आ गई। जीरो ग्रेटर होता है माइनस वन से, तो ये स्टेटमेंट भी हमारे पास फॉल्स आ गई। ठीक है, अब हम पहले इसकी बात कर लेते हैं, इस वाली लाइन की। तो बेटा यहाँ पे क्या है, फॉल्स आ रहा है। फॉल्स जब भी आता है सॉल्यूशन हमारा क्या होता है, अपोजिट टू ओरिजिन होता है। अब ये वाली लाइन देखो बेटा कहाँ पे है, टू एक्स माइनस वाई वाली लाइन, ठीक है ना, ये वाली लाइन हमारी ये है, ये लाइन है हमारी। ठीक है, अच्छा अब क्या फॉल्स, अब फॉल्स का मतलब क्या हुआ, हमारा सॉल्यूशन क्या होगा, सॉल्यूशन होगा हमारा अपोजिट टू ओरिजिन। मतलब जो ये लाइन है, ये जो लाइन है इस केस में अगर ये देखें तो बेटा ये ओरिजिन है, ये तो टुवर्ड्स ओरिजिन हो गया, अपोजिट टू ओरिजिन हमारा ये हो जाएगा, लोअर हाफ प्लेन हो जाएगा। तो इस केस में इस वाली लाइन का सॉल्यूशन क्या होगा, इस वाली लाइन का सॉल्यूशन ये होगा। ठीक है, अगर मैं बात करूं सॉल्यूशन क्या होगा, तो इस वाली लाइन का सॉल्यूशन क्या होगा बेटा, ये सॉल्यूशन होगा, ठीक है ना। हम ऐसे बना देते हैं इसको, लोअर हाफ प्लेन सॉल्यूशन होगा। अब बात करते हैं इसकी, ये भी फॉल्स बता रहा है, हाँ जी ये भी फॉल्स बता रहा है। इस केस में भी सॉल्यूशन क्या होगा, अपोजिट टू ओरिजिन होगा। चेक करो बेटा अपोजिट कौन सा होगा, ये लाइन है, ठीक है बेटा। अगर मैं, अगर मैं यहाँ पे, अगर मैं यहाँ पे लोअर हाफ प्लेन में जाऊं तो ओरिजिन है, तो टुवर्ड्स ओरिजिन हो जाएगा, बट फॉल्स के केस में हमें तो अपोजिट टू ओरिजिन जाना होता है। तो बेटा ये क्या होगा, सॉल्यूशन यहाँ पे इसका लाई करेगा, ठीक है जी। तो यहाँ पे मैं बना देता हूँ कि इसको कि जो सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन इसका क्या होगा बेटा, इस साइड इसका सॉल्यूशन लाई करेगा, ठीक है ना, इस साइड इसका सॉल्यूशन यहाँ पे लाई करेगा, ठीक है भाई। इसको हम इस तरीके से बना देते हैं, इस साइड इस लाइन का सॉल्यूशन लाई करेगा, ठीक है। अब हमें क्या चेक करना है, अब हमें देखना है कॉमन एरिया, ऐसा एरिया, ठीक है, जिसके कोऑर्डिनेट हमारी दोनों इनइक्वालिटी को एक साथ सेटिस्फाई करें, ठीक है जी। अगर आप देखो तो बेटा इस वाली लाइन का एरो बता रहा है कि सॉल्यूशन इस साइड होगा, इस वाली लाइन का एरो बता रहा है सॉल्यूशन इस साइड होगा। तो बेटा ये क्या है, ये ही एक आपका यहाँ पे कॉमन एरिया आ रहा है। ये वाले जो दो एरो हैं तो बेटा बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन में है, तो यहाँ तो बेटा आपको कुछ कॉमन नहीं मिलेगा। तो कॉमन क्या हुआ बेटा आपका, यहाँ पे ये कॉमन हुआ, ठीक है, ठीक है जी। इस वाले इक्वेशन को बेटा मैं बाहर लिख देता हूँ, ठीक है, टू एक्स माइनस वाई, ठीक है। यहाँ पे हम इसको लिख देते हैं कि भाई इस वाली लाइन की इक्वेशन क्या है, इस वाली लाइन की अगर हम इक्वेशन यहाँ पे अलग से लिख देते हैं ताकि पता रहे कि ये क्या है, two x minus y equal to one, ये इसकी लाइन की इक्वेशन की बात हो रही है, ठीक है जी। अच्छा अब देखें अगर हम फटाफट, तो हमारे पास कॉमन एरिया कौन सा है बेटा, ये आया, ठीक है ना, ये हमारे पास क्या है इस केस में, ये कॉमन सॉल्यूशन हमारे पास इस केस में आएगा। क्लियर हुआ? हाँ जी सर, एकदम बढ़िया से क्लियर हुआ, ठीक। अच्छा तो यहाँ पे मुझे क्या लिखना है, जल्दी बताओ बेटा, यहाँ पे क्या लिखना है सर, यहाँ पे हमें लिखना है solution of, solution of given inequalities, given inequalities, given inequalities will be the shaded area, will be the shaded area, ठीक, ठीक है जी, will be the shaded area. अच्छा यहाँ पे कुछ इंक्लूडिंग लिखना है बेटा, इंक्लूडिंग लिखना है, बड़े ध्यान से समझो। डॉटेड लाइन है बेटा, ये लाइन भी डॉटेड है, ये लाइन भी डॉटेड है, इन लाइन के ऊपर जो पॉइंट लाई कर रहे हैं वो इनइक्वालिटी, इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई नहीं करेंगे, तो जो हमारा सॉल्यूशन होगा वो सिर्फ और सिर्फ हमारा क्या होगा, ये शेडेड एरिया होगा बेटा, ये जो लाइन है ये हमारा सॉल्यूशन नहीं होगी। क्लियर? नोट करो जल्दी बेटा, फिर चलते हैं आगे।